सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 34 डिस्कस करें बच्चों। क्लास सेवन्थ की worksheet है, विषय विज्ञान की, 25 नवंबर 2021 की। टॉपिक है प्रकाश। इस पाठ में अब तक आपने सीखा, क्या सीखा? देखिए, प्रकाश रेखा सीधी रेखा में गमन करता है। प्रकाश जो होता है वो बिल्कुल सीधी रेखा में जाता है, ठीक है। कोई भी पॉलिश किया हुआ अथवा चमकदार सतह दर्पण की भांति कार्य करता है। उसमें आप अपना फेस देख सकते हैं, जैसे कि आप शीशे में देख सकते हैं। जो प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त किया जा सके वो वास्तविक प्रतिबिंब कहलाता है। जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त न किया जा सके उसे हम आभासी प्रतिबिंब कहते हैं। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सीधा होता है, यह आभासी होता है तथा बिंब के समान आकार का होता है। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी कि दर्पण के सामने बिंब की दूरी होती है। मतलब शीशे में जितनी दूरी पर वस्तु होगी, प्रतिबिंब भी उतनी ही दूरी पर आपको बनता हुआ दिखाई देगा। नेक्स्ट है बच्चों, दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब में वस्तु का बायां भाग प्रतिबिंब में दायां भाग दिखाई देता है तथा वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बायां भाग दिखता है। ये भी चीज़ हमने सीखी। नेक्स्ट है, अवतल दर्पण वास्तविक तथा उल्टा प्रतिबिंब बना सकता है। जब बिंब के दर्पण, बिंब को दर्पण के पास रखा जाता है तो प्रतिबिंब आभासी, सीधा तथा आवर्धित होता है। उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सीधा, आभासी तथा आकार में छोटा होता है। तो देखिए उत्तर, अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो छोटा बनता है, ठीक है, आकार में, और कैसा सीधा बनता है, आभासी बनता है। और अवतल दर्पण में उल्टा बनता है और सीधा बनता है और कैसा होता है, प्रतिबिंब आभासी होता है। अब आगे देखते हैं, यहाँ प्रश्न उत्तर है। पहला प्रश्न है, एक नया स्टील का चम्मच लें और अपनी प्रतिबिंब को आंतरिक और बाहरी, बाहरी सतह पर एक एक करके देखने का प्रयास करें। नीचे दी गई तालिका में अपने अवलोकन को नोट करें। इस क्रियाकलाप को ग्लास, कटोरी आदि जैसे अन्य बर्तनों की सहायता से करने का प्रयास करें। तो बच्चे देखो, तीन चीज़ों के बारे में बताना है। स्टील का चम्मच लेना है, उसकी आंतरिक सतह देखनी है आपको, तो उसमें प्रतिबिंब उल्टा बनेगा और बड़ा बनेगा। बाहरी सतह देखेंगे तो उसमें सीधा बनेगा, छोटा बनेगा, ठीक है। आंतरिक सतह पर इसका प्रतिबिंब अवतल होगा, बाहरी सतह पर उत्तल होगा। और ठीक ऐसे ही स्टील का ग्लास का भी उल्टा बनेगा, बड़ा बनेगा, अवतल बनेगा आंतरिक सतह पर। स्टील की कटोरी का भी आंतरिक सतह पर उल्टा बनेगा, बड़ा और अवतल बनेगा, जबकि बाहरी सतह पर सीधा, छोटा, उत्तल। और ये भी बाहरी सतह पर सीधा, छोटा और उत्तल, ठीक है। तो बस आपको ये टेबल कंप्लीट करनी थी क्वेश्चन लिखकर। आपकी worksheet भी कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.